नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के बारे में सभी जानकारियां दी जाती हैं, खासतौर से शिक्षक भर्तियों की। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण भर्तियों की। सबसे पहले बात कर लेते हैं जूनियर हाई स्कूलों में नई अध्यापक भर्ती नियमावली की। दोपहर में मैंने एक वीडियो बनाया था और आप लोगों से बताया था कि कैबिनेट ने आज एक बिल पास कर दिया है, एक प्रस्ताव पास कर दिया है कि जूनियर हाई स्कूलों में अब अध्यापकों की भर्ती किस तरीके की होगी। उसकी पीडीएफ अब मेरे पास आ गई है। आइए मैं आपको पीडीएफ में दिखाता हूं कि क्या-क्या बदलाव किए गए हैं और क्या संशोधन किया गया है। दोस्तों आज मंगलवार है और आज ही कैबिनेट ने इसे पास किया है। आप लोग यहाँ पर तारीख भी देख सकते हैं, तीन दिसंबर यहाँ पर लिखा हुआ है और ये मंत्रिपरिषद ने ये निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school junior high school अध्यापकों की भर्ती एवं सेवा की शर्तें नियमावली 1978 में संशोधन का निर्णय। तो ये बहुत बड़ा एक संशोधन है। मैंने बताया आप लोगों को कि जूनियर हाई स्कूलों में अब जो भर्ती प्रक्रिया थी मैनेजमेंट के द्वारा और बेसिक शिक्षा अधिकारी यानी बीएसए के द्वारा होती थी, अब उस नियमावली को बंद कर दिया गया है। अब ये भर्ती सरकार करवाएगी। सरकार किस तरीके से करवाएगी आप यहाँ पर देख लीजिए। लिखा हुआ है कि मंत्रिपरिषद ने उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल यानी जूनियर हाई स्कूल अध्यापकों की भर्ती एवं सेवा शर्तें नियमावली 1978 में सातवें संशोधन का निर्णय लिया है। तो ये कहलाता है सातवां संशोधन। इस संशोधन के द्वारा सहायता प्राप्त यानी एडेड अशासकीय जूनियर हाई स्कूलों में अध्यापक भर्ती के लिए अध्यापक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णांक, ये देखिए लिखा हुआ है अध्यापक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णांक भर्ती परीक्षा, तो यानी कि टीईटी अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी, भर्ती परीक्षा यानी सुपर टीईटी। तो इसमें टीईटी को अनिवार्य किया गया है और इसके बाद में सुपर टीईटी भी होगा, जिसे आप लोग सुपर टीईटी कहते हैं, यानी कि एक प्रतियोगी परीक्षा करवाई जाएगी। नीचे लिखा है कि भर्ती परीक्षा उत्तीर्णांक, फिर जो भर्ती परीक्षा होगी उसमें एक कट ऑफ लगाया जाएगा, वो निर्धारित किया जा रहा है। नीचे लिखा है इस संशोधन द्वारा अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए प्रबंधाधिकरण द्वारा अधियाचित रिक्तियों की सूचना जिला शिक्षा अधिकारी, ये देखिए लिखा हुआ जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा अपने स्तर से शिक्षा निदेशक बेसिक शिक्षा को प्रेषित की जाएगी, जो प्राप्त अधियाचन का परीक्षण करने के पश्चात अध्यापक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णांक, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट टीईटी, भर्ती परीक्षा रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन जिस तरीके से प्राइमरी में होता है, परिषदीय विद्यालयों में होता है प्राथमिक की भर्ती में सुपर टीईटी, उसके बाद में भर्ती परीक्षा उत्तीर्णांक, तो ये जो भर्ती परीक्षा हुआ करेगी उसमें एक कट ऑफ लगाया जाएगा।
के आधार पर चयन की कार्रवाई करेंगे। तो इस आधार पर अब भर्तियाँ होंगी। यहाँ पर वैसे एक बात साफ साफ दिख रही है कि इसमें कहीं भी अभी एकेडमिक के बारे में कोई उल्लेख नहीं किया गया है। उल्लेख केवल ये किया गया है कि इसमें टीईटी को अनिवार्य किया गया है और जो उत्तीर्णांक है सुपर टीईटी का वो एक कट ऑफ लगाया जाएगा। तो लिखित परीक्षा की बात तो यहाँ की गई है। फिर नीचे लिखा कि इस संशोधन द्वारा परिषदीय बेसिक स्कूलों में सहायक अध्यापक की भर्ती हेतु निर्धारित निर्धारित चयन प्रक्रिया के अनुरूप ही अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में अध्यापकों की भर्ती के लिए गुणवत्ता अंक निर्धारित किए जा रहे हैं। इस नियमावली में सहायक अध्यापक के पद पर अस्थायी नियुक्ति संबंधी प्राविधान को निरसित किया जा रहा है। तो जो जिस तरीके से यानी कि अब तक होती रही भर्तियां, उनको अब बंद किया जा रहा है। नीचे लिखा है कि इस नियमावली के अंतर्गत अध्यापकों के कर्तव्य निर्धारित किए जा रहे हैं। नियमावली द्वारा संबंधित संस्थाओं को मान्यता संबंधी नियमों का अनुपालन करने और उनका अनुपालन न करने की स्थिति में उन्हें नोटिस देकर उनकी मान्यता के प्रत्याहरण हेतु सहायक निदेशक बेसिक शिक्षा को अधिकृत किया जा रहा है। अगर कोई संस्था, कोई मैनेजमेंट अगर इस बात को नहीं मानता है तो उसकी जो मान्यता है वो रद्द की जा सकती है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये कैबिनेट ने आज महत्वपूर्ण एक ये बिल है और बहुत सारे संशोधन पास किए हैं, लेकिन आपके काम का केवल यही संशोधन था। और जो आज के समाचार पत्र हैं उसमें स्नातक 50% भी दिया हुआ है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं LT GRADE धरना प्रदर्शन की। आज विद्यार्थियों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में आज धरना प्रदर्शन किया। लोक सेवा आयोग के गेट के पास शेर सिंह, विकी खान और बहुत सारे लोग थे। और विद्यार्थियों की ये मांग है कि जब तक ये हिंदी और सामाजिक विज्ञान का परिणाम नहीं आ जाता है तब तक अनवरत धरना प्रदर्शन लोक सेवा आयोग के गेट पर होता रहेगा। ये देखिए, ये गेट की तस्वीरें हैं। यहाँ पर सब लोग बैठे हुए हैं। अपर्णा पांडे, शेर सिंह इत्यादि और नितिन चौधरी भी बैठे हुए हैं। यहाँ पर लिखा है कि हिंदी और सामाजिक विज्ञान के रिजल्ट के लिए क्रमिक अनशन, इस बैनर को देखिए, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। और जो जानकारी मिली है कि कल लोक सेवा आयोग के जो चेयरमैन है वो मुलाकात उनकी होगी इन प्रतिनिधियों से और तब वास्तविक स्थिति पता चलेगी कि आखिरकार हिंदी और सामाजिक विज्ञान के साथ में क्या हो रहा है। विद्यार्थी अपनी बात बताएँगे कि आखिरकार क्यों वो चाहते हैं कि हिंदी और सामाजिक विज्ञान का परिणाम जल्द से जल्द आ जाए। इसके बाद में कल माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में भी एक धरना प्रदर्शन होगा और कल वहाँ के जो चेयरमैन हैं उनसे मुलाकात भी होनी है। और मुलाकात इसलिए होनी है कि जो सामाजिक विज्ञान टीजीटी की ओएमआर में जो गलतियाँ विद्यार्थी से हो गई हैं, जिन विद्यार्थियों की कापियाँ नहीं चेक हुई हैं, जिनके रजिस्ट्रेशन में कोई त्रुटि हो गई है या विषय भरने में कोई त्रुटि हो गई है, उसको तत्काल प्रभाव से संशोधन किया जाए और मैनुअल मूल्यांकन किया जाए।
जिससे जिन विद्यार्थियों का परिणाम रुका हुआ है उनका भी परिणाम जारी हो जाए। उसके बाद में एक और सूचना है कि प्रतियोगी छात्र मोर्चा एक छात्रों का संगठन है इलाहाबाद में, प्रयागराज में, और उस संगठन में एक बढ़ोतरी हुई। आज क्रमिक अनशन के बाद संगठन के पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई और संगठन का विस्तार किया गया, जिसमें पंकज अंगारा को प्रदेश संगठन मंत्री बनाया गया है। पंकज अंगारा कई दिनों से LT GRADE शिक्षक भर्ती में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। बहुत सारे आंदोलनों में हमेशा आते हैं और बहुत आगे आगे भाग भी लेते रहे हैं। बहुत ही जुझारू छात्र नेता हैं, इसलिए इनको जो है संगठन मंत्री बनाया गया है। नीचे लिखा है कि संगठन अध्यक्ष शेर सिंह व संयोजक विकी खान ने माला पहनाकर इनका स्वागत किया। तो दोस्तों ये हो गई आज की अपडेट, और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।